नमस्कार, स्वागत है आपका उत्तराखंड की खबरों में। मैं हूँ आपके साथ सुमन पाल। उत्तराखंड विधानसभा के लिए प्रत्याशियों के नाम तय करने में ही बीजेपी नेतृत्व को तगड़ी मशक्कत करनी पड़ रही है। हालाँकि सूत्र बता रहे हैं कि चुनाव समिति की बैठक में 50 विधानसभा क्षेत्रों से आए नामों पर तकरीबन सहमति हो चुकी है, लेकिन 20 विधानसभा सीटों पर ही माथापच्ची के पास ही असमंजस की स्थिति बनी हुई है और अब इसे केंद्रीय नेतृत्व और संसदीय बोर्ड पर छोड़ा गया है। आपको बता दें कि शनिवार को प्रदेश चुनाव समिति की बैठक में ही विधानसभा वार आए नामों पर ही विचार हुआ और मंत्री और वरिष्ठ विधायकों की सीटों पर ही एक एक नाम, ऐसी सीटें जिसमें पार्टी के ही पास सकारात्मक फीडबैक है और पर एक से ही दो नाम पर पैनल बनाया गया है। जिन सीटों पर ही पार्टी की स्थिति कमजोर है या Congress के कब्जे वाली है, वहाँ तीन तीन नामों के पैनल भेजे गए हैं। इन्हीं सीटों पर ही पार्टी सहमति के बिंदु नहीं पहुँच पाई है। Congress केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक में उत्तराखंड के 70 विधानसभा सीटों में से ही करीब 40 नाम फाइनल थे, लेकिन 30 सीटों पर सहमति नहीं बन पाई। केंद्रीय चुनाव समिति के स्क्रीनिंग कमेटी को पूर्ण होमवर्क पूरा करने के बाद से ही अपनी रिपोर्ट देने को कहा है और ऐसे में कयास लगाए जा रहे हैं कि Congress उम्मीदवारों की घोषणा तभी की जाएगी जब 70 विधानसभा सीटों पर सहमति बन जाएगी। केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक में ही 40 सीटों पर तो सहमति बन गई है, लेकिन अन्य 30 सीटों पर ही प्रभारी देवेंद्र यादव की ओर से भेजे गए पर्यवेक्षकों और प्रदेश के नेताओं की रिपोर्ट विभिन्न होने के कारण ही केंद्रीय चुनाव समिति ने स्क्रीनिंग कमेटी को पुनर्विचार मंथन करने के बाद फाइनल सूची तैयार करने को कहा है। वहीं विधानसभा चुनाव के लिए भाजपा में करीब 50 नामों पर सहमति बन गई है। भाजपा के प्रदेश मदन कौशिक के मुताबिक सभी 70 विधानसभा सीटों के लिए ही नामों के पैनल तैयार कर लिए गए हैं। ज्यादातर सीटों पर ही दो और तीन नाम हैं और कुछ के सीटों पर ही एक एक नाम भी है। और रविवार को नई दिल्ली में बैठक होगी। आपको बता दें कि इसको लेकर भी जिसमें उत्तराखंड से नामों के पैनल पर विचार होगा। इस बैठक में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह मौजूद रहेंगे और प्रदेश से ही आपको बता दें कि प्रदेश अध्यक्ष मदन कौशिक, मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी और प्रदेश महामंत्री संगठन अजय कुमार भी शिरकत कर सकते हैं। और आपको ये भी बता देते हैं कि शनिवार को ही प्रदेश पार्टी कार्यालय में ही हुई बैठक में कोर ग्रुप ने मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी और प्रदेश अध्यक्ष मदन कौशिक को ही नामों पर सहमति बनाने के लिए अधिकृत किया है। इसके बाद हुई प्रदेश चुनाव समिति की बैठक में ही नामों के पैनल तैयार किए गए।
लाइसेंसी पिस्टल से हर्ष फायरिंग का वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। लाइसेंस धारक और फायर करने वाले शख्स के खिलाफ देर रात ही थाना नेहरू कॉलोनी में ही मुकदमा पंजीकृत किया गया है। इसके अलावा ही पिस्टल पर लाइसेंस निरस्त करने संबंधी कार्रवाई की जा रही है। आपको बता दें कि एक शख्स द्वारा ही लाइसेंसी पिस्टल से हवाई फायरिंग करने का वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है हो रहा है। और आपको ये भी बता दें कि जिसके बाद से ही फायरिंग की जानकारी लेते हुए ही थाना नेहरू कॉलोनी पुलिस ने ही नवीन जायसवाल निवासी चकशाह थाना नगर नेहरू कॉलोनी के लाइसेंसी पिस्टल का गलत उपयोग करते हुए राहत साबरी निवासी टर्नल रोड पटेल नगर थाना द्वारा हवाई फायर करने के ही जुर्म में मुकदमा दर्ज किया गया। और थाना नेहरू कॉलोनी प्रभारी प्रदीप राणा ने बताया है कि दोनों आरोपियों ने सशस्त्र अधिनियम का उल्लंघन किया है और जांच के बाद दोनों व्यक्तियों के खिलाफ थाना नेहरू कॉलोनी में ही आर्म्स एक्ट के अंतर्गत ही मुकदमा पंजीकृत किया गया है और लाइसेंसी पिस्टल के लाइसेंस निरस्त करने के संबंध में भी कार्रवाई की जा रही है।